studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपने रिसेंटली सुना है WTO world trade organisations की कुछ मीटिंग्स वगैरह चल रही हैं। मैं आपको बता दूं, अबू धाबी में, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अबू धाबी में थर्टींथ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस देखने को मिलता है। मतलब कि जो WTO के मेंबर कंट्रीज हैं, 160 से ज्यादा देश हैं WTO के अंदर, उनके जो मिनिस्टर्स हैं वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। और मैंने एक वीडियो भी बनाया था अभी जस्ट एक दिन पहले, और आपको बताया था कि भारत ने WTO के अंदर प्रपोजल दिया था रेमिटेंस कॉस्ट को कम करने का। मतलब जो रेमिटेंसेस आता है डेवलप्ड कंट्री से डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर, उसमें बहुत सारा चार्जेस लगाया जाता है, वो चार्ज को कम करना चाहिए। और ज्यादातर देशों ने यहां पर सहमति दिखाई थी एक्सेप्ट अमेरिका। अब देखिए, एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट खबर सामने आया है वो ये है कि भारत की टीम ने WTO के अंदर Thailand के रिप्रेजेंटेटिव्स को Boycott करने का निर्णय लिया है। मतलब कि Thailand के द्वारा एक गंभीर आरोप लगाया गया है भारत के ऊपर। आप सोचिए, Thailand हमारा एक पड़ोसी देश है और रिलेशंस ठीक ठाक हैं, अच्छे खासे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी Thailand ने आरोप लगाया भारत के ऊपर कि भारत की सरकार जो है किसानों से सस्ते दाम पर, सब्सिडी रेट पर राइस को खरीदती है और इंटरनेशनल मार्केट में जो राइस का पूरा मार्केट है, बाजार है, उसको कैप्चर करने की कोशिश करती है। वैसे मैं आपको बता दूं, इसके पीछे अगर आप देखोगे जो मेन कंट्रीज हैं वो है एक्चुअली अमेरिका और यूरोपियन यूनियन, कनाडा हो गया, ये सब देश इसके पीछे लगे हुए हैं ताकि भारत को बदनाम किया जा सके। और वो मैं आपको डिटेल से इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि ये पूरा मामला है क्या, काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो बैच है, नया बैच जीएस फाउंडेशन का, वो स्टार्ट होने वाला है। ये बैचेस ऐसे हैं जिसके अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ देखने को मिलता है। आप पूरी तैयारी कर सकते हैं एक बैच लेकर। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हुआ है। देखिए, Thailand के जो एम्बेसडर हैं WTO के अंदर, जैसे भारत की तरफ से भी अपॉइंटमेंट किया जाता है, भारत को रिप्रेजेंट करते हैं WTO में, वैसे ही Thailand के जो एम्बेसडर हैं WTO के अंदर, इनका नाम आप देख सकते हो यहां पर, मैं तो प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा, लेकिन इन्होंने भारत के ऊपर गंभीर आरोप लगाया। देखिए, उन्होंने यह कहा कि भारत की सरकार किसानों से जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है ना, आपको पता ही होगा, तो सस्ते दाम पर, सब्सिडी रेट पर राइस को प्रोक्योर करती है। और अभी रिसेंटली आपने देखा होगा किसानों का बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा था, राइट। और देखिए यहां पर एक बहुत ही दोहरा आपको डबल स्टैंडर्ड देखने को मिलता है। मतलब एक तरफ अगर आप देखोगे कनाडा, अगर आपको याद हो पिछला वाला जो किसानों का प्रोटेस्ट हुआ था तो कनाडा एक तरह से भारत सरकार के ऊपर आरोप लगा रहा था, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे WTO के अंदर वो ये कहता है कि आप सस्ते दाम में कैसे खरीद रहे हो किसानों से। आप समझ पा रहे हो क्या हो रहा है यहां पर? तो बेसिकली Thailand ने अभी आरोप यह लगाया भारत सरकार के ऊपर कि भारत सरकार सस्ते दाम पर जो चावल है उसको प्रोक्योर करती है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से, और इसके थ्रू क्या करती है, जो एक्सपोर्ट का मार्केट है उसको कैप्चर कर लेती है। मतलब कि जो इंटरनेशनल मार्केट है उसमें, अब इंटरनेशनल मार्केट में तो कोई भी चावल बेच सकता है, भारत भी बेच सकता है, Thailand भी बेच सकता है, कोई भी बेच सकता है। लेकिन Thailand ये कह रहा है कि भारत जो है सस्ते दाम पर चावल भेज बेचकर वो मार्केट को कैप्चर कर लेता है। और एक्चुअली अगर आप देखोगे तो भारत इस समय सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता है चावल, लेकिन ये जो आरोप लगाया गया Thailand के द्वारा, इसकी वजह से भारत ने एक बहुत स्ट्रांग प्रोटेस्ट किया है इसको लेकर और कहा है कि देखिए ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होगा Thailand ने जिन शब्दों का इस्तेमाल किया है। वैसे मैं आपको बता दूं कि यहां पर जो Thailand है उसके पीछे अगर आप देखोगे तो अमेरिका हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, वो आपको देखने को मिलेंगे। क्योंकि Thailand के एम्बेसडर ने जब ये आरोप लगाया WTO में सबके सामने, तो यहां पर ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं डेवलप्ड कंट्रीज के, उन्होंने तालियां बजाई, उन्होंने जोर से मतलब चीयर किया इस चीज को कि हाँ Thailand ये वॉइस रेस कर रहा है। लेकिन क्या आपको लगता है कि भारत के डेलीगेशन को यह पसंद आएगा? देखिए भारत को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होगा। एक तो आपको पता ही है कि Thailand के साथ भारत का रिलेशन अभी ठीक ठाक था, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो चीजें Thailand ने बोली WTO के अंदर, इसको लेकर आप देख सकते हो, एक तो हमने Thailand गवर्नमेंट के साथ डायरेक्टली प्रोटेस्ट रेस किया है और साथ ही साथ हमारे जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल साहब, उन्होंने ये पूरा मुद्दा directly United States trade representatives के साथ और European Union executive vice president के साथ उठाया है और ये साफ साफ कहा है कि जिस लैंग्वेज और बिहेवियर का इस्तेमाल किया गया Thailand के द्वारा, ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं होगा। और साथ ही साथ यहां पर आप देख सकते हो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने Thailand एम्बेसडर को क्लियर कर दिया कि आपके जो फैक्ट्स हैं वो गलत हैं। देखो Thailand के एम्बेसडर का क्या कहना था कि हम मतलब भारत सरकार सस्ते दाम पर चावल खरीद रही है किसानों से और वो चावल को सस्ते दाम पर इंटरनेशनल मार्केट में बेच देती है, जिसकी वजह से भारत को मार्केट कैप्चर करने में आसानी हो जाती है। लेकिन भारत सरकार ने देखिए क्या काउंटर किया है। भारत सरकार ने कहा है कि देखिए हम तो सिर्फ 40% ही चावल खरीदते हैं, ठीक है, मार्केट से, मतलब जो किसान उगाते हैं चावल, हम तो सिर्फ 40% खरीदते हैं और बाकी का जो पूरा चावल है वो आपका एक्सपोर्ट किया जाता है मार्केट प्राइस के ऊपर, ना कि भारत सरकार यहां पर इंटरनेशनल मार्केट को कैप्चर करने की कोशिश करती है। भारत सरकार ने यह भी कहा कि हमें ये खरीदना इसलिए पड़ता है तो क्योंकि हमें फूड सिक्योरिटी पर ध्यान देना है। भारत में आबादी काफ़ी सारी है, तो आपने देखा होगा सरकार कई सारे स्कीम्स वगैरह चलाती है जहां पर फ्री में फूड ग्रेन्स वगैरह देती है, तो इसकी वजह से हमें ये चावल खरीदना पड़ता है। लेकिन आप ये जो आरोप लगा रहे हो कि वो चावल का इस्तेमाल हम एक्सपोर्ट मार्केट में करते हैं, वो बिल्कुल भी गलत है। अब देखिए इसी से रिलेटेड यहां पर मुद्दा आ जाता है फार्मर्स का भी। रिसेंटली अगर आपने देखा होगा जो पूरा प्रोटेस्ट अभी भी जारी है, उसमें उन्होंने कई सारी मांगे रखी हैं। उसमें एक जो मांग अगर आपने देखा होगा फार्मर्स ने रखा है कि भारत को WTO से विड्रॉ कर लेना चाहिए। और फार्मर्स ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि WTO में कुछ रूल्स हैं, नियम हैं कि यहां पर कोई भी देश एक पर्टिकुलर लेवल से ज्यादा वो सब्सिडी नहीं दे सकता किसानों को, मतलब वो उतना प्रोक्योर नहीं कर सकता। और इसीलिए यहां पर क्योंकि अब फार्मर्स चाहते हैं कि एमएसपी पे सारा जो क्रॉप है वो खरीदे सरकार, लेकिन अगर वो WTO में रहेगी तो वो रूल्स से बाध्य रहेगी, इसीलिए फार्मर्स का कहना है कि हमें विड्रॉ कर लेना चाहिए। लेकिन देखिए असली मुद्दा यहां पर क्या है? असली मुद्दा यह है कि क्या भारत एक्चुअल में जो सब्सिडी का मार्क है उसको ब्रीच करती है। देखो मैं आपको बता दूं, रिसेंटली भारत ने जो ग्लोबल मार्केट कैप्चर किया है, मतलब हम बहुत सारा राइस एक्सपोर्ट करते हैं, इसकी वजह से जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो बिल्कुल भी खुश नहीं है कि भारत ऐसा कैसे कर सकता है। और रिसेंटली आपने देखा होगा भारत ने कुछ बैन वगैरह भी लगाया था राइस पर, तो उस पर भी वो वेस्टर्न कंट्रीज नाराज हो गए कि क्या होगा, यहां पर प्राइसेस बढ़ जाएंगे। तो वेस्टर्न कंट्रीज को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है जो भी भारत के पास मार्केट है इस समय। और इसका कारण क्या है, देखो मैं आपको बताता हूं। एक तो डेवलप्ड कंट्रीज ने क्या किया है, अपने हिसाब से, अपने सहूलियत के हिसाब से नियम को बनाया है। देखो नियम क्या है, WTO के अंदर अगर आप नियम देखो वो ये कहा गया था, ऑल्दो वो नियम के ऊपर अभी अभी एक तरह से टेम्पररी बैन लगा हुआ है, लेकिन नियम क्या कहता है मैं आपको बताता हूं। नियम ये कहता है WTO में कि 1986-88 में, सोच के देखिए इतने साल पहले, 35 साल, ऑलमोस्ट 35-40 इयर्स पहले जो आपके देश में प्रोडक्शन होता था उसका जो वैल्यू था उसका 10% से ज्यादा आप सब्सिडी नहीं दे सकते। ये WTO का नियम कहता है। अब आप खुद सोच के देखिए 1986-88 में भारत का क्या ही प्रोडक्शन हुआ करता था, मतलब प्रोडक्शन था ठीक ठाक, हम ग्रीन रेवोल्यूशन से गुजर रहे थे तो हमारा प्रोडक्शन तो हो रहा था, लेकिन आज की डेट में वो प्रोडक्शन कई गुना ज्यादा हो गया है। तो हम हमें आज के डेट के हिसाब से प्रोडक्शन का वैल्यू देखना चाहिए, ना कि WTO जो कहता है कि 1986-88 लेवल पर। अब क्या होता है इसमें, देखो प्रॉब्लम क्या है, डेवलप्ड कंट्रीज का प्रोडक्शन तो पहले काफी अच्छा था 1986-88 में, तो वो अपना 10% मतलब उस समय के हिसाब से उनका 10% अच्छा खासा होता है, लेकिन क्योंकि भारत का प्रोडक्शन उस समय उतना नहीं था तो इसका 10% भारत का काफी कम हो जाता है। तो क्या है ना, अगर आप 1986-88 के हिसाब से देखोगे तो डेवलप्ड कंट्रीज ये कहते हैं कि अगर आप 3.2 रुपीस पर केजी से ज्यादा अगर आप प्रोक्योर करते हो, अगर आप देते हो, जैसे मान लो गेहूं हो गया, अगर आप 3.2 से ज्यादा पेमेंट करते हो फार्मर्स को तो आप एक तरह से ये सब्सिडी को ब्रीच कर रहे हैं। अब आप खुद सोच के देखिए, मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। पैडी, अगर आप पैडी का एमएसपी देखोगे तो ये करीब 2183 पर क्विंटल के आसपास आता है। मतलब पर क्विंटल मतलब एक क्विंटल में 100 केजी के आसपास, मतलब एक केजी का कितना हुआ 20-21 रुपए। अगर मान लो हम गेहूं की बात करें तो 18-20 रुपए के आसपास होगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि हाँ, जब हम, जब सरकार फार्मर से प्रोक्योर कर रही है, क्या आपको लगता है कि फार्मर, अ, सिर्फ 3 रुपए, 2 रुपए, 4 रुपए में बेचेंगे अपने गेहूं को? नहीं बेच सकते, पॉसिबल भी नहीं, और बेचना भी नहीं चाहिए। किसान, किसानों ने उगाया है, उनको सही कीमत उन, उनकी मिलनी चाहिए, जो इस समय चल रहा है। खैर ठीक है, तो अब प्रॉब्लम क्या है कि डेवलप्ड कंट्रीज कहते हैं कि नहीं, आप, आप ज्यादा सब्सिडी नहीं दे सकते फार्मर्स को। और यही मैं कह रहा हूं डबल स्टैंडर्ड। यहां पर कौन-कौन देश हैं शामिल, यहां पर अगर आप देखोगे, मैंने आपको बताया कि इसके पीछे एक्चुअल में कनाडा है, और कनाडा वो देश है जो कि दोनों चीजें बातें करता है। एक तरफ फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर भी कंप्लेन करता है और दूसरा यहां पर कहता है कि आप ज्यादा सब्सिडी भी नहीं दे सकते। तो भाई चाहते क्या हो? आई होप आप समझ पा रहे होंगे। अब क्वेश्चन ये है कि क्या भारत ये रूल को तोड़ रहा है? ये जो रूल बनाया गया, देखो ऐसा नहीं है। भारत ने साफ-साफ कह दिया था WTO के अंदर कि हमें एक न्यू फॉर्मूले की जरूरत है, और सभी ने माना था, डेवलप्ड कंट्रीज ने भी माना था कि हाँ, जब तक न्यू फॉर्मूला नहीं आ, आ जाता तब तक ये फॉर्मूले को अप्लाई नहीं किया जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि भारत किसी भी रूल का उल्लंघन नहीं कर रहा है। That should be crystal clear. तो अभी आगे क्या, अभी आगे देखना होगा। यहां पर यूएस, यूरोपियन यूनियन कह तो रहे हैं कि हमें रेजोल्यूशन की तरफ आना है, लेकिन अब ये चीजें उन्होंने 10 साल पहले कही थी, 10 साल पहले कहा था कि हम न्यू फॉर्मूला बनाएंगे, लेकिन आज तक कोई न्यू फॉर्मूला बन नहीं पाया है। तो देखते हैं आगे क्या होता है इसको लेकर। लेकिन, अ, डेफिनेटली ये जो बड़ी खबर थी, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which among the following options which, uh, one is not, uh, objective of the WTO? इनमें से कौन से ऑप्शन में WTO का ऑब्जेक्टिव नहीं है? कई सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस के, कौन सा नहीं है आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।